तो बच्चों, हम आज सीखेंगे अविकारी शब्द। क्या होता है अविकारी शब्द? तो इससे पहले हमने जो संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण पढ़े तो वो विकारी शब्द होते हैं। जैसे उनमें लिंग वचन बदलने पर उनमें बदल आता है। तो अविकारी शब्द क्या होता है? जिन शब्दों में लिंग, वचन, पुरुष या कारक आदि के कारण कोई विकार या परिवर्तन नहीं होता, मतलब इसमें कोई बदलाव नहीं होता, उन शब्दों को अविकारी शब्द कहते हैं। उदाहरण, अमन अच्छा गाता है, रोहित अच्छा लिखता है, खरगोश धीरे धीरे चलता है। तो इनमें अविकारी शब्द कौन से हैं वे देखेंगे। तो अभी जो हमने वाक्य देखे उस वाक्य में अच्छा, धीरे धीरे, ये जो शब्द बार बार प्रयोग किए गए हैं इसमें कोई परिवर्तन नहीं हुआ है। जैसे लिंग हो गया, वचन हो गया, पुरुष हो गया, या अन्य किसी भी आधार पर या किसी भी कारण से हमें ये शब्द बदलने नहीं पड़े, ठीक है। तो ये न बदलने के कारण इन शब्दों को अव्यय या अविकारी शब्द कहते हैं। अव्यय या अविकारी शब्द, ठीक है। आगे हम इसका विस्तार से अध्ययन करेंगे। तो अव्यय शब्द के भेद चार तरह के होते हैं। अव्यय या अविकारी शब्द के चार भेद होते हैं। पहला क्रिया विशेषण, दूसरा संबंध बोधक, तीसरा समुच्चय बोधक और चौथा विस्मयादि बोधक। तो इसे हम विस्तार से पढ़ेंगे। इंग्लिश में जैसे हम पार्ट्स ऑफ स्पीच देखते हैं तो उसी तरह से पार्ट्स ऑफ स्पीच मतलब शब्दों के जो भेद है वो अभी चार अलग और चार अलग। पहले संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण, क्रियापद और दूसरे चार क्रिया विशेषण, संबंध बोधक, समुच्चय बोधक, विस्मयादि बोधक। जो पहले चार है वो विकारी शब्द में आते हैं, जिसमें लिंग बदलने पर, वचन बदलने पर बदल करना पड़ता है शब्दों में। पर अविकारी शब्दों में ऐसा नहीं होता। लिंग या वचन बदलने पर इसमें कोई बदलाव हम नहीं करते। पहला है क्रिया विशेषण। तो क्या है क्रिया विशेषण? जो शब्द क्रिया के काल, स्थान, रीति, परिमाण आदि विशेषताएं बताए उन्हें क्रिया विशेषण कहते हैं। जैसे विशेषण में कर्ता के बारे में विशेषता बताई जाती है, जो कर्ता होता है उसकी विशेषता बताई जाती है। सेम वैसे क्रिया विशेषण में क्रिया की विशेषता बताई जाती है। क्रिया कैसे हो रही है, कौन से समय में हो रही है, कुछ किस स्थान पे हो रही है, धीरे धीरे हो रही है या जल्दी हो रही है तो ये सारी बातें क्रिया विशेषण में बताई जाती है और इसे ही हम कहते हैं क्रिया विशेषण। ठीक है, उदाहरण देखते हैं, कछुआ धीरे धीरे चला। कैसे चला? धीरे धीरे। तो चलने के बारे में ज़्यादा इंफॉर्मेशन दे रहा शब्द है वो धीरे धीरे, तो ये धीरे धीरे शब्द क्रिया विशेषण है। जो वाक्य हमने देखे जिसमें धीरे धीरे, सुहावनी, परसों से और यहाँ शब्द व्याकरण की दृष्टि से क्रिया विशेषण है, क्योंकि ये क्रिया के बारे में विशेषता बता रहे हैं। तो ये शब्द वाक्य में आई क्रियाओं की विशेषता प्रकट कर रहे हैं और इसीलिए हम इसे कहते हैं क्रिया विशेषण अव्यय या क्रिया विशेषण। तो ये शब्द क्रिया की विशेषता बता रहे हैं। दूसरा प्रकार देखेंगे, दूसरा भेद संबंध सूचक। जो शब्द वाक्य में आए किसी शब्द का अन्य शब्दों के साथ संबंध बताता है उन्हें संबंध बोधक कहा जाता है। मतलब वाक्य में आए किसी शब्द का अन्य शब्द से संबंध बता रहा हो तो उस शब्द को हम बोलेंगे संबंध बोधक। उदाहरण, के पीछे, की ओर, की तरफ, के मारे, के ऊपर, के साथ, ये जो है ये संबंध सूचक के उदाहरण है। कौवा पेड़ पर बैठा है, कौवा और पेड़ का संबंध है। कौवा कहाँ बैठा है? पेड़ पर। बरगद के नीचे घनी छाया है, बरगद और छाया इन दोनों का संबंध है क्योंकि बरगद के नीचे के नीचे, तो ये संबंध सूचक अव्यय है। जो शब्दों का भेद है वो संबंध। अगला भेद है समुच्चय बोधक। जो शब्द दो शब्दों, वाक्यांशों, वाक्यों या उपवाक्यों को जोड़ते हैं उन्हें बोलते हैं समुच्चय बोधक। मतलब दो जो वाक्य है, जो शब्द दो वाक्य को जोड़ रहे हो। जैसे देखो, राहुल और रोहित खेलने जा रहे हैं। इस वाक्य में रोहित और राहुल, इनको एक शब्द ने जोड़ा है और। आम अधिक मीठा है अथवा सेब। लता तथा शीला आपस में बहनें हैं। इन वाक्यों में और, अथवा, तथा ये जो शब्द है ये समुच्चय बोधक शब्द है जो वाक्यों को, शब्दों को जोड़ते हैं, जोड़ने का काम करते हैं, उन्हें हम समुच्चय बोधक शब्द कहते हैं। अन्य भी दिए, आप पढ़ सकते हैं। है। आगे विस्मयादि बोधक। जो शब्द हर्ष, शोक, घृणा, भय, आश्चर्य, विस्मय आदि भावों को प्रकट करे, उन्हें बोलते हैं विस्मयादि बोधक। उदाहरणार्थ, वाह, तुमने तो कमाल कर दिया। हाय, मेरा तो सब कुछ खो गया। हाय राम, मैं तो लुट गया। ऊपर के वाक्यों में हाय, वाह, हाय राम, ये शब्द शोक, प्रशंसा के भाव को प्रकट कर रहे हैं, इसलिए ये विस्मयादि बोधक शब्द है। कौन से शब्द है? विस्मयादि बोधक। तो बच्चों, आज हमने पढ़ा क्रिया विशेषण, संबंध सूचक अव्यय, विस्मयादि बोधक अव्यय। ये हमने अविकारी शब्द के भेद पढ़े। आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।